जी नमस्कार साथियों, गुड मॉर्निंग प्यारे दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, राधे राधे। आज एच टेट 2022 का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है कल, उसके आज से फार्म भराए जाने स्टार्ट हो चुके हैं और जिसमें आपको केवल और केवल 10 दिन का टाइम आपको दिया गया है फार्म भरने का। जैसे कि सारी चीज़ें पहले से ही फिक्स थी एच टेट 2022 के लिए दोस्तों, नवंबर में एग्ज़ाम होना तय था, उसी हिसाब से नोटिफिकेशन के अंदर तमाम फार्म भरने की डेट और एग्ज़ाम की डेट की क्लियरिटी हो चुकी है। अपने आप में बहुत कम समय तैयारी करने के लिए आपके पास है, लेकिन अगर आप सही तरीके से, सही ढंग से, सही प्लेटफार्म के साथ जुड़कर और सही तरीके से टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके अगर आप तैयारी करोगे तो इसमें आप बेहतरीन परफॉर्मेंस करके हरियाणा सरकार के अंतर्गत आप सरकारी टीचर की नौकरी ले सकते हो। एच टेट बाकी दूसरे टेटों के मुकाबले थोड़ा सा एकदम अलग है। उसका रीज़न ये है कि एक तो SYLLABUS में लगभग बाकी टेट के मुकाबले 40% चीज़ें अलग हैं, और दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि हरियाणा एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक एच टेट कंडक्ट कराया जाता है। जैसे कि CTET 1 टू फिफ्थ होता है, इसके साथ सिक्स टू एट के लिए होता है टीजीटी पोस्ट के लिए, लेकिन पीजीटी पोस्ट के लिए हरियाणा एक राज्य है बिहार के बाद, जो पहले से ही जब कभी CTET लागू ही नहीं हुआ था उस दौरान एच टेट हरियाणा के अंदर हुआ करता था, और तब से ही ये टेट की पात्रता परीक्षा के आधार पे ही फाइनली आपको सरकारी नौकरी देते हैं। आपको ये ध्यान रखना है, हरियाणा में टीचर बनने के लिए टेट अपने आप में एक बड़ी भूमिका निभाता है। अगर इसमें आपका स्कोर अच्छा है तो कई बार इसके स्कोर के आधार पे ही एकेडमी मेरिट बना के और इसके स्कोर का वेटेज दे के आपको फाइनल सिलेक्शन दे देते हैं। कई बार आपको एकेडमी मेरिट के साथ साथ एच टेट के स्कोर और इंटरव्यू में जाना होता है, कोई रिटर्न एग्जाम अलग से आपको नहीं देना होगा तो भी आप सरकारी टीचर हरियाणा के अंदर बन सकते हैं। तो सरकार आगे क्या पॉलिसी लेके आएगी और किस तरीके से भर्ती करेगी वो तो समय बताएगा, लेकिन इस एच टेट के अब की बार हरियाणा में कुछ मायने हैं, क्योंकि हरियाणा के अंदर जो इलेक्शंस हैं आने वाले समय में उसको ध्यान में रख के पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी तीनों ही भर्तियों को दोबारा निकाला जाएगा। टीजीटी की भर्ती लगभग 10 साल के बाद हरियाणा के अंदर आ रही है और पीआरटी और पीजीटी की भर्ती बीच-बीच में होती रही है, लेकिन एक लंबे समय अंतराल के दौरान। तो यहाँ आपको किस तरीके से फार्म भरना है, क्या उसमें सावधानी बरतनी है और किस तरीके से आप तैयारी कर सकते हो और क्या है आपका SYLLABUS, तो उन सब के बारे में बारी बारी से हम चर्चा करेंगे। तमाम वे कैंडिडेट जो टीचिंग लाइन से जुड़े हैं, किसी भी स्टेट के हैं, तो मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि आप एच टेट की तैयारी ज़रूर कीजिए और फार्म भी भरिए। फीस थोड़ा ज़्यादा है बाकी टेट के मुकाबले, लेकिन आपको एक अच्छा मौका मिल रहा है और टीचिंग लाइन में बयालीस सौ, चालीस सौ, अड़तालीस सौ पे ग्रेड पे जब भी आपको किसी भी स्टेट में भारत के किसी भी कोने में मौका मिले तो आपको चूकना नहीं है। आपको ये नहीं देखना है कि हरियाणा में जाके नौकरी कौन करेगा, क्योंकि आपको एक तो बड़ी मुश्किल से मौके मिल रहे हैं, केवीएस का भी कोई है नहीं नोटिफिकेशन और एग्जाम, DSSSB अपने आप में झुनझुना बजा के फिर अपने पास रख लेता है, उसका भी कोई एग्ज़ाम अभी आसपास नहीं है। सुपर टेट की जो तैयारी कर रहे हैं यूपी के अंदर, उसका भी कोई नोटिफिकेशन एग्ज़ाम अभी हाल फिलहाल नहीं है। इसलिए मेरा मानना ये है कि हरियाणा सरकार आपको एक अच्छा मौका देगा टीचर बनने का। आप ज्वाइनिंग लो, जहाँ मर्जी आप नौकरी करो, बाद में उस हिसाब से आप अपनी रणनीति बना लेना, लेकिन अभी आपको मौका नहीं छोड़ना है, चाहे वो आपको हरियाणा में मिले चाहे वो राजस्थान में मिले। और तमाम हरियाणा वासियों के लिए तो इससे बढ़िया कोई मौका ही नहीं है, घर में नौकरी है। और राजस्थान और दिल्ली वाले जितने भी बच्चे हैं उनके लिए तो हरियाणा अपने आप में बेस्ट जगह है। बाकी को थोड़ी बहुत लैंग्वेज प्रॉब्लम हो सकती है, कल्चर से रिलेटेड कुछ दिक्कतें हो सकती हैं, लेकिन राजस्थान, दिल्ली और हरियाणा इन तीनों स्टेट के तमाम वे स्टूडेंट जो टीचर बनना चाहते हैं, एच टेट अपने आप में आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया सुनहरा मौका आपको लेके आया है हरियाणा में टीचर बनने के लिए। तो बारी बारी से चर्चा करेंगे, ध्यान से आपको सुनना है क्योंकि ये चीज़ें आपके लिए महत्वपूर्ण हैं। तो ये जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है कल की डेट में हुआ है। मेन जो साइट है हरियाणा टेट प्यारे दोस्तों डॉट इन, उस पर जाके आप विजिट करके इन सारी चीज़ों को देख सकते हैं। इसके अंदर आपको ध्यान रखना है सत्रह तारीख जो कि आज है और उससे सत्ताईस तारीख तक आप अपना ऑनलाइन फार्म भरोगे। तो लास्ट डेट इनमें ये दी है और ध्यान ये रखना है डेट बढ़ेगी नहीं, क्योंकि ये चीज़ें ऑलरेडी पहले से सब कुछ फिक्स है। ऐसा नहीं है ये अचानक आई है, अचानक नहीं आई। मैंने इससे चार से पाँच महीना पहले एक वीडियो बनाई थी, उसमें खुद बताया था कि आपका नवंबर में एग्ज़ाम होगा, दिवाली से पहले आपका एग्ज़ाम होगा। और ये तय है दिवाली से पहले इसका एग्ज़ाम होगा और नवंबर में ही होगा, पोस्टपोन्ड नहीं होगा। हाँ, ये अलग बात है कि जब एग्ज़ाम हो, पेपर आउट हो जाए या सेंटरों पे कुछ दिक्कतें आ जाए, वो चीज़ें हैं जिसके नब्बे परसेंट चांस यहाँ हैं, लेकिन वो नवंबर में एग्ज़ाम होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है और फार्म भरने की लास्ट डेट नहीं बढ़ेगी। तो तमाम भी अदर स्टेट के कैंडिडेट जो फार्म भरना चाहते हैं जनरल कैटेगरी में ही वहाँ पे अप्लाई करेंगे। और साथ के साथ आपको ये ध्यान रखना है, जो जितना जल्दी फार्म भरेगा उसको उतना ही नज़दीक सेंटर मिलेगा। अगर हरियाणा का कोई लड़का या लड़की है, अगर वो दो से तीन दिन के अंदर फार्म भर लेते हैं तो आपकी होम डिस्ट्रिक्ट में ही आपको एग्ज़ाम सेंटर होगा। तो यहाँ सत्रह तारीख से आपको फार्म अप्लाई करने हैं। इसके साथ सत्ताईस तारीख इसी महीने की लास्ट डेट है सितंबर की, आज से फार्म अप्लाई हो रहे हैं। इसके साथ अगर आपको कोई करेक्शन करनी है अट्ठाईस से लेकर तीस तक, फार्म भरते समय आपको ध्यान रखना है, एक तो थंब में, एक सिग्नेचर में और एक फ़ोटो में कोई करेक्शन नहीं होगी। लेकिन आपके नाम में, डेट ऑफ बर्थ में अगर कोई दिक्कत है, आप फार्म भरते समय गलत आप सबमिट कर दिए तो आप करेक्शन यहाँ पे कर सकते हो। लेकिन तीन चीज़ में करेक्शन बिल्कुल भी नहीं होगी, ना आपका थंब चेंज होगा, ना आपका फ़ोटो चेंज होगा और ना आपका सिग्नेचर चेंज होगा। और वो तीनों ही चीज़ें वास्तव में यहाँ सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं, क्योंकि इन तीनों की वजह से ही लाखों की संख्या में फार्म रिजेक्ट एच टेट के थ्रू प्यारे दोस्तों कई बार पहले भी हुए हैं। तो अट्ठाईस से तीस आपको क्या करना है, करेक्शन का टाइम दिया है, कोशिश करो करेक्शन आप फार्म भरते समय ना करें, सबमिट करने से पहले एक बार चीज़ों को वेरीफाई कर लो। तो यहाँ ये हरियाणा प्यारे दोस्तों आपको ध्यान रखना मेन साइड है, ठीक है, Haryana TET dot in, इस पर आप विजिट करो और यहीं से ही आपको अपने एडमिट कार्ड भी डाउनलोड करने हैं, जो दो ग्यारह दो हज़ार बाईस अर्थात दो नवंबर को आपके एडमिट कार्ड जारी होंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि 12 तारीख को पेपर है और 13 को है। 12 को कौन सा पेपर होगा, लेवल फर्स्ट या सेकंड या दोनों होंगे, और 13 तारीख को कौन सा होगा, ये डिसीजन बाद में आएगा, जो आपका एडमिट कार्ड आएगा उस पर आपको शो होगा। और एक अलग से शॉर्ट नोटिफिकेशन भी आ जाएगा साइड के ऊपर कि पहले 12 में कौन सा हो रहा है, 13 में। लेकिन 12 और 13 ये दो दिन निर्धारित कर दिए हैं, लेवल फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। लेवल फर्स्ट का मतलब है वन टू फिफ्थ वाला प्राइमरी लेवल, सिक्स टू एट के लिए लेवल सेकंड है और नाइन टू ट्वेल्व के लिए पीजीटी के लिए लेवल प्यारे दोस्तों थर्ड है। तो पीआरटी फर्स्ट हो गया, टीजीटी सेकंड लेवल हो गया और पीजीटी आपका थर्ड लेवल हो गया। तो इसमें आपको ध्यान रखना है 150 मिनट आपको मिलेगी, 150 क्वेश्चंस होंगे बिना नेगेटिव मार्किंग के। आपको वहाँ पे प्यारे दोस्तों ये 150 क्वेश्चंस करने हैं, सारे के सारे क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करने हैं। टाइम की दिक्कत केवल उनको होती है जो टीजीटी, पीजीटी, मैथमेटिक्स या नेचुरल साइंस वाले जो बच्चे हैं, तो आपको ध्यान रखना उनको थोड़ा टाइम कम पड़ता है, बाकी के लिए टाइम यहाँ ज़्यादा कम नहीं है, जितने क्वेश्चंस हैं उतने ही आपको मिनट भी मिल रहे हैं। लेकिन जो पीजीटी मैथमेटिक्स की तैयारी कर रहे हैं, पीजीटी इकोनॉमिक्स की तैयारी कर रहे हैं और इसके साथ में जो टीजीटी नेचुरल साइंस की या मैथ की तैयारी कर रहे हैं, जो टी सेकंड जो हमारा लेवल है उसका जो एग्जाम देगा नेचुरल साइंस मैथ के थ्रू, तो उनको वास्तव में टाइम की यहाँ शॉर्टेज पड़ती है, तो वो अपनी प्रैक्टिस थोड़ा सा स्पीड के साथ करे और अपनी स्पीड को कंटिन्यू बना के रखे। इसके साथ साथ यहाँ डेढ़ सौ क्वेश्चन है, डेढ़ सौ मार्क्स है, डेढ़ सौ मिनट है, ये आपको ध्यान रखना है। बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे आपके, एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस आपके क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। ओएमआर शीट पे आपका ये पूरा पेपर हो रहा है, किस पे होगा? ओएमआर शीट पे। प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक है। डेढ़ सौ में से जनरल कैटेगरी अगर आपकी है प्यारे दोस्तों आपको नब्बे लाना जरूरी है। अगर आपकी ओबीसी कैटेगरी है तो आपको एट्टी टू लाना, या कोई रिजर्व कैटेगरी है डेढ़ सौ में से आपको ये ध्यान रखना है एट्टी टू लाना है, यानी कि ये हो गया आपका साठ परसेंट और ये हो गया आपका पचपन परसेंट। तो रिजर्व कैटेगरी से किसी से भी हो आपको लाने हैं एट्टी टू, और जनरल कैटेगरी जो होते हैं प्यारे दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है, जनरल कैटेगरी वाले या दूसरे स्टेट के किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हो, चाहे वो हैंडीकैप्ड ही क्यों ना है, तो किसी भी हरियाणा को छोड़ के अगर आप किसी भी दूसरे स्टेट के, अगर आपके पास हरियाणा का डोमिसाइल नहीं है तो आप जनरल में ही काउंट होंगे, चाहे आप एससी हो, एसटी हो, चाहे आप ओबीसी हो या बीसी में आते हो या फिर आप फिजिकली हैंडीकैप्ड हो। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है। वहाँ पे आपको चाहिएंगे प्यारे दोस्तों अदर वाले जितने भी बच्चे हैं दूसरे स्टेट के, अन्य राज्य वाले जितने भी बच्चे हैं, अन्य राज्य के लिए आपको कम से कम डेढ़ सौ में से नब्बे मार्क्स वहाँ पे लाना है। कोई भी नकारात्मक अंकन नहीं होगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको अटैम्प्ट करके आने हैं। आपका ऑफलाइन एग्जाम होगा, ऑनलाइन नहीं होगा, ओ एम आर शीट पे होगा, आपको ये ध्यान रखना है। उस ओ एम आर शीट में आपको पांच एंट्री करनी है। आपको अपना नाम लिखना है, फादर नाम लिखना है, मदर नेम लिखना है, अपना रोल नंबर और एक सिग्नेचर। तो आपको ये ध्यान रखना है, पांच एंट्री आपकी टोटल ओ एम आर में हैं। बाकी आपको थंब देना है, दूसरी जगह सिग्नेचर करने हैं, वो अटेंडेंस शीट है। लेकिन ओ एम आर में आपको पहले अपना नाम, फादर नेम, फिर मदर नेम, फिर अपना रोल नंबर सही सही भरना है और उसके बाद में जो कॉलम दिया गया है राइट साइड में, वहाँ आपको सिग्नेचर करने हैं। तो यहाँ है आपका ऑफलाइन मोड में ये एग्जाम। इसके साथ आपको ध्यान रखना, फीस जो हरियाणा का एससी कैंडिडेट है और फिजिकल हैंडीकैप्ड जो कैंडिडेट है, उनके लिए जो फीस रखी गई है वो पाँच सौ रुपया है। बाकी जो कैंडिडेट है हरियाणा का या अदर स्टेट का, उन सब के लिए प्यारे दोस्तों एक हज़ार रुपया फीस है। और ये है केवल एक लेवल के लिए, कोई सा भी आप भरते हो, अगर आप वन टू फिफ्थ या सिक्स टू एट या नाइन टू ट्वेल्व किसी भी एक को भरते हो तो आपके प्यारे दोस्तों अदर स्टेट का कोई भी कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी का, हरियाणा का एससी और फिजिकल हैंडीकैप्ड को छोड़ के किसी भी कैटेगरी का कोई कैंडिडेट है तो एक के लिए, एक लेवल के लिए हज़ार रुपया। अगर आप दो में भरना चाहते हो तो अठारह सौ रुपया, तीनों में भरना चाहते हो तो चौबीस सौ रुपया। तो यही अदर स्टेट के लिए है अठारह सौ और चौबीस सौ। आप पीआरटी भी देना चाहते हो, ये क्या है आपका, मान के चलो ये पीआरटी में भरना चाहते हो आप, और आप टीजीटी भी भरना चाहते हो, और आप पीजीटी भी भरना चाहते हो, post graduate teacher, TGT trade graduate teacher, PRT primary teacher, आप तीनों का भरना चाहते हो तो चौबीस सौ रुपया आपको पे करने पड़ेंगे अदर स्टेट के कैंडिडेट को, हरियाणा को, बशर्ते वो हरियाणा के एससी कैंडिडेट ना हो और फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट ना हो, क्योंकि इनके लिए ही फीस में छूट है। और वो छूट है प्यारे दोस्तों यहाँ पाँच सौ रुपया, ठीक है, यहाँ नौ सौ रुपया है, दोनों में भरोगे, और यहाँ क्या है आपकी बारह सौ है अगर आप एससी कैंडिडेट हो या फिजिकल हैंडीकैप्ड आप घर हो। तो ये थी मोटी फीस के साथ, क्योंकि हमेशा फीस तो यही रही है, एस्टेट में सबसे ज़्यादा फीस ली जाती है, इस आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो यहाँ पे लेवल फर्स्ट है, जिसको हम पीआरटी प्राइमरी टीचर कह रहे हैं, उसका प्यारे दोस्तों यहाँ पर जो SYLLABUS है वो चाइल्ड डेवलपमेंट पैडागोजी है। बाइलिंगुअल आपका पेपर होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होगा। लैंग्वेज केवल एक ही उसमें रहेगी, इंग्लिश इंग्लिश में रहेगी, हिंदी हिंदी में रहेगी और संस्कृत संस्कृत में रहेगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो लैंग्वेज पंजाबी पंजाबी में रहेगी, बाकी सारी चीज़ें बाइलिंगुअल होगी। चाइल्ड डेवलपमेंट पैडागोजी जो हमेशा पूछी जाती है, यहाँ पे CTET वाली पैडागोजी और चाइल्ड डेवलपमेंट नहीं होती है, इस बात को आपको थोड़ा ध्यान रखना है। राजस्थान और एचटेट का जो क्वेश्चंस का लेवल होता है वो प्यारे दोस्तों रिट और एचटेट का लगभग सेम होता है, खासकर चाइल्ड डेवलपमेंट पैडागोजी में। लेकिन बाकी जो चीज़ें होती है उसका लेवल सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होता है बाकी सभी टेट के मुकाबले। तो इसलिए यहाँ आपको ध्यान रखना है कि ये तीस क्वेश्चंस आपके चाइल्ड डेवलपमेंट पैडागोजी के आएंगे, तीस मार्क्स के होंगे।
इसके साथ पंद्रह नंबर की आपकी Hindi है और पंद्रह की आपकी इंग्लिश है। तो यहाँ पे जब बाकी दूसरे टेटों में दोनों लैंग्वेज तीस तीस नंबर की आती है तो यहाँ पंद्रह पंद्रह नंबर की आती है। उसका रीज़न ये है कि यहाँ प्यारे दोस्तों तीस नंबर में जो यहाँ पंद्रह, यहाँ से पंद्रह जो माइनस हुए, उस तीस नंबर में यहाँ क्वांटिटी एप्टीट्यूड, ठीक है, मात्रात्मक योग्यता, इसके बाद रीजनिंग दस नंबर, दस नंबर आपकी क्वांटिटी एप्टीट्यूड, और इसके बाद हरियाणा जीके और जागरूकता अवेयरनेस दस नंबर। तो यहाँ तीस नंबर में ये चीज़ें केवल और केवल एच टेट में ही पूछी जाती है, बाकी किसी टेट में नहीं होती है। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है, ये जो तीस क्वेश्चंस आते हैं बाकी किसी टेट में नहीं है, लेकिन ये एच टेट में आते हैं। उसका रीज़न क्या है कि एच टेट में टेट के आधार पे ही फाइनल मेरिट बनती है। कई बार इसके साथ एकेडमी मेरिट लगा लेते हैं, कई बार इसके साथ इंटरव्यू को जोड़ देते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे पूरी चीज़ पूछी जा रही है, अलग से कोई एग्जाम कराने की आवश्यकता ही नहीं होती, और अब की बार भी नहीं होगा एग्जाम। इस बात को आपको ध्यान रखना है, एच टेट में जितना अच्छा आपका स्कोर होगा उतना ही आपकी भर्ती होने के चांस ज़्यादा होंगे। तो इसीलिए यहाँ पे जो दस नंबर में पूछ रहे हैं, यहाँ पर दोस्तों क्वांटिटी योग्यता यानी कि मात्रात्मक जो योग्यता होती है उसके बारे में यहाँ पे पूछा जा रहा है। मान के चलो आपसे पूछा गया कि आधा किलो जो टमाटर हैं वो मैंने दस रुपये में ख़रीदे, ठीक है। अब ये बताइए एक पाव टमाटर कितने के आएंगे, तो उसको क्या कह रहे हैं हम, क्वांटिटी एप्टीट्यूड अर्थात मात्रात्मक योग्यता। ये मैथमेटिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस होते हैं एक तरह। फिर यहाँ रीजनिंग आ गई, इसके बाद हरियाणा जीके और जागरूकता है, अवेयरनेस है हरियाणा से संबंधित, इसमें क्वेश्चंस आते हैं। इसके बाद फिर मैथमेटिक्स और इन्वायरमेंट स्टडी। ये वाला जो सेक्शन है ना यहाँ पे, ये वाला सेक्शन आपके लिए एकदम नया है, बाकी टेट में नहीं है, और ये एक बड़ी भूमिका निभाता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और इसी वजह से इसके बाद वो एग्जाम नहीं लेते, वो डायरेक्ट इंटरव्यू में बुला लेते हैं पीजीटी वाले को, और टीजीटी वालों को और पीआरटी वालों को एकेडमी मेरिट जोड़ के डायरेक्ट मेरिट लगा के आपको सरकारी टीचर बना देते हैं। तो अलग अलग समय पर हरियाणा में अलग अलग तरीके से भर्ती होते हैं, लेकिन फिलहाल आपका फोकस केवल एक ही चीज़ पे होना चाहिए, वो तो समय बताएगा बाद का प्रोसेस क्या होगा। लेकिन जितना ज़्यादा अच्छा स्कोर आप अभी कर दोगे इसके अंदर, उतने ही चांस आपके भर्ती होने के हो जाते हैं, क्योंकि इसका वेटेज हमेशा रहता है। इसके साथ पंद्रह क्वेश्चन Hindi, पंद्रह इंग्लिश हैं, दस क्वेश्चन आपके क्वांटिटी एप्टीट्यूड के हैं, रीजनिंग के क्वेश्चन दस हैं, हरियाणा जी के जागरूकता के जिसमें स्टेटिक जी के भी पूछी जाती है दस क्वेश्चन है, मैथमेटिक्स आपके तीस क्वेश्चन हैं, इन्वायरमेंट तीस हैं, टोटल आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन हो गए। और ये आपको ध्यान रखना, इसके लिए अगर मैं बुक की बात करूंगा कि कौन सी बुक आपको पढ़नी है, कहाँ से हरियाणा जी के तैयार करना है, इन्वायरमेंट स्टडी के सारे क्वेश्चन आपको कहाँ से मिलेंगे, उसके बारे में भी मैं चर्चा करूंगा। इसके बाद बात करते हैं सेकंड लेवल की। सेकंड लेवल का मतलब है टीजीटी। टीजीटी मतलब सिक्स टू एट लेवल।
ट्रेड ग्रेजुएट टीचर होता है, हालांकि टीजीटी की जो पोस्ट होती है वो छठी से दसवीं तक की पोस्ट होती है, लेकिन एनसीईटी के द्वारा सिक्स टू एट को ही ट्रेड ग्रेजुएट टीचर टीजीटी माना गया। लेकिन अगर हरियाणा के अंदर या बाकी स्टेट के अंदर छठी से दसवीं तक के स्कूल हैं तो वे भी टीजीटी अर्थात सेकंड ग्रेड ही है। हालांकि यहाँ नाइन टू ट्वेल्व एक अलग से माना गया है चीज़ों को। तो यहाँ चाइल्ड डेवलपमेंट इसमें भी है तीस क्वेश्चन, इसका क्वेश्चन का लेवल थोड़ा टफ होगा। यहाँ पे हिंदी के पंद्रह, इंग्लिश के, तो जो पीआरटी में है वही यहाँ पे आपसे टीजीटी में पूछा जा रहा है सेकंड लेवल में। और वही SYLLABUS प्यारे दोस्तों आपका दस क्वेश्चंस यहाँ आपका क्वांटिटी एप्टीट्यूड, इसके बाद रीजनिंग है, हरियाणा जीके हैं। तो ये जो चीज़ें हैं आपकी ये सारी, एक तो आपका ये चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी, एक लैंग्वेज वाला सेक्शन, और एक प्यारे दोस्तों ये आपका जनरल स्टडी। तो ये तीनों सेक्शन आपके कॉमन हो गए पीआरटी और टीजीटी में। लेकिन ये वाला जो सेक्शन है चौथा, ये एकदम अलग है। यहाँ आपको एसएसटी के साठ क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आपने बीए बीएड किया है, अगर आपको ने बीकॉम बीएड किया है तो एसएसटी के आपको क्वेश्चंस करने हैं। अगर आपने बीएससी है, बीटेक है, या आपने साइंस साइड से आपने ग्रेजुएशन की डिग्री ली है, तो फिर यहाँ पे आपको मैथ और साइंस के क्वेश्चन करने हैं, जैसे कि CTET में आता है। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है, यहाँ आपका वो सब्जेक्ट आएगा जिससे आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट की है। तो ये भी डेढ़ सौ क्वेश्चन है, डेढ़ सौ मिनट है, ये ध्यान रखना है, डेढ़ सौ ही आपके अंक हैं। तो इसके बाद तीसरा जो लेवल होता है हमारा वो पीजीटी होता है, और पीजीटी होता है हमारा यहाँ नाइन टू ट्वेल्व। पीजीटी क्या है यहाँ नाइन टू ट्वेल्व की जो प्यारे दोस्तों हमारी कक्षा होती है, क्लास होती है, उसकी अगर आपको टीचर बनना है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, तो यहाँ तीस क्वेश्चन चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी के, पंद्रह क्वेश्चन हिंदी के, पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश के, फिर जनरल स्टडी में तीन सेक्शन आते हैं अलग अलग, क्वांटिटी एप्टीट्यूड, रीजनिंग, इसके साथ हरियाणा जी के दस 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 क्वेश्चन। इसके बाद फिर यहाँ पे ये भी तीनों के तीनों क्या है, पीआरटी, टीजीटी और पीजीटी में कॉमन है। ये तीनों के तीनों पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी में कॉमन है। अब यहाँ जो चौथा सेक्शन है इसमें आएगा केवल आपका सब्जेक्ट। जिस सब्जेक्ट के आप पीजीटी टीचर बनने जा रहे हो वो केवल वही सब्जेक्ट पूछेगा। आपको पीजीटी हिंदी बनना है तो साठ क्वेश्चन यहाँ हिंदी के होंगे, पीजीटी संस्कृत बनना है तो संस्कृत के होंगे, पीजीटी आपको पंजाबी बनना है तो पंजाबी के होंगे, पीजीटी आपको उर्दू का बनना है तो उर्दू होंगे। इसके बाद आपको पीजीटी मैथ बनना है तो मैथ के साठ क्वेश्चन होंगे, आपको फिजिक्स का बनना है तो फिजिक्स के साठ क्वेश्चन होंगे, पॉलिटिकल साइंस का पीजीटी बनना है तो पॉलिटिकल साइंस के साठ क्वेश्चन। यानी कि जिस सब्जेक्ट से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री की है, जिस सब्जेक्ट से आप पीजीटी टीचर बनना चाहते हो, साठ क्वेश्चन केवल और केवल उसी एक सब्जेक्ट के होंगे। यहाँ वो आपको यहाँ ध्यान रखना है। तो यहाँ साठ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, टोटल क्वेश्चंस हो गए आपके डेढ़ सौ। ये था आपका SYLLABUS. बात करते हैं क्वालिफिकेशन। अब कौन इस फार्म को भर सकते हैं, सारी चीज़ें मैं बारी बारी से बताऊंगा यहाँ, बशर्ते आप थोड़ा सा तसल्ली से चीज़ों को सुनें। यहाँ आपको ये ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, जब हम लेवल फर्स्ट की बात करते हैं तो जिन बच्चों ने ट्वेल्थ कंप्लीट कर ली है या फिर पास की है या फिर अपेयरिंग में है, ठीक है, वो अपेयरिंग में किस में है, या तो वो B L Ed D L Ed का कोर्स कर रहा है, बारहवीं पास और इसके बाद डीएलएड आपने की है, या डीएलएड की जगह आपको ये ध्यान रखना है, यहाँ आपने बारहवीं पास के बाद बीएलएड जो चार साल का कोर्स होता है वो आपने की है, या इसके बाद जिसको आप जेबीटी बोलते हो, जेबीटी आपने जेबीटी किया हो। अब इसको आपने पास किया हो या अपेयरिंग में हो, आप फर्स्ट ईयर में हो या फाइनल ईयर में हो, आप अपेयरिंग में भी फार्म भर सकते हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। लेकिन आपको यहाँ चाहिए पचास परसेंट, तो यहाँ आपके ट्वेल्थ में पचास परसेंट हो, इसमें भी पचास परसेंट है, तो आप फार्म भर सकते हो। लेकिन जो कैंडिडेट, आपको ध्यान रखना रिजर्व कैटेगरी के हैं, जो कैंडिडेट एससी कैटेगरी के हैं, जो कैंडिडेट फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं, पीएच हैं, उनको यहाँ प्यारे दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है, ये यहाँ पाँच परसेंट की आपको छूट पूरी ना देके वो छूट देते हैं आपको यहाँ पे केवल सैंतालीस पॉइंट पाँच। तो अगर आपके सैंतालीस पॉइंट पाँच परसेंट है, पचास परसेंट ना होके किसके, जो कैंडिडेट यहाँ एससी हैं या फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं, वो सैंतालीस पॉइंट पाँच परसेंट अगर उसके आते हैं ट्वेल्थ में या डाइट में, तो भी वो फार्म यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो जनरल कैंडिडेट हैं, ओबीसी कैंडिडेट हैं, उन सब कैंडिडेटों को पचास परसेंट होने चाहिए आपके डीएलएड, बीएलएड, बीटीसी जिसको हम डाइट कहते हैं उसमें। अब उसने आपने या दो साल का कोई डिप्लोमा कोर्स किया हो या स्पेशल एजुकेटर आपने दो साल का किया हो या सिंपल आपने जो है जेबीटी की हो जिसको हम डाइट कहते हैं, या आपने चार साल वाला बीएलएड का कोर्स किया हो बारहवीं के बाद, वो सारे के सारे बच्चे यहाँ प्राइमरी टीचर अर्थात वन टू फिफ्थ का भर सकते हैं। लेकिन एससी जो कैंडिडेट हैं और साथ के साथ जो पीएच कैंडिडेट है फिजिकल हैंडीकैप्ड, वो यहाँ पे 47.5 परसेंट अगर उसके हैं तो भी वो अप्लाई कर सकता है। जो बीएड कैंडिडेट है वो यहाँ पे वन टू फिफ्थ में अप्लाई नहीं करेगा, इस बात को आपको ध्यान रखना है। BEd candidate one to fifth के लिए यहाँ अप्लाई नहीं करेगा। तो ये तो तीसरी कंडीशन है, इस बात को आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा, ठीक है। बीएड कैंडिडेट जिन्होंने यहाँ पे बीए किया हो या उन्होंने बीएससी किया हो या उन्होंने बीकॉम किया हो या फिर उन्होंने बी टेक किया हो और उसके बाद में कोई भी एक साल का या दो साल का आपने बीएड किया हो, चाहे वो स्पेशल एजुकेटर वाला हो या फिर सिंपल बीएड हो, एक साल का या दो साल का, वो यहाँ पर वन टू फिफ्थ, ये आपको ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, वो वन टू फिफ्थ में अर्थात प्राइमरी लेवल में यहाँ फार्म अप्लाई नहीं करेंगे, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशंस हैं, अपेयरिंग में आप फार्म भर सकते हो। हालांकि अपेयरिंग जो नोटिफिकेशन में दिया है वो लास्ट ईयर दिया है, या अगर लास्ट सेमेस्टर में है, लास्ट ईयर में आप हो, वही अपेयरिंग माना जाएगा। लेकिन अगर आपने डीएलएड, बीएलएड या आपने डाइट, जेबीटी जो भी एडमिशन लिया है, आपने अगर फर्स्ट टर्म एडमिशन आपका हो चुका है तो भी अपेयरिंग माना जाएगा, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट का पहले से ही ऑर्डर आ चुका है CTET के संदर्भ में भी और बाकी संदर्भ में भी।
आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों, इस सर्टिफिकेट की जो वैधता है वो सात साल है। अगर आपने पहले सर्टिफिकेट ऑलरेडी प्राप्त कर चुके हैं, क्वालिफाई आप हो और उसको सात साल हो चुकी है, तो आपको दोबारा से ये फार्म भर के पेपर ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि उसकी वैधता समाप्त हो चुकी है जो आपने सात साल पहले क्वालिफाई किया था। दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखना, वे तमाम स्टूडेंट हैं जिनके पहले कम नंबर आए थे, वो नंबर बढ़ाने के लिए इसको ज़रूर दें, क्योंकि वहाँ पे फाइनली इसके वेटेज दिया जाता है, एस टेट के वहाँ मार्क्स काउंट होते हैं। जिन बच्चों ने, जो हरियाणा के बच्चे हैं केवल, जिनके पास हरियाणा का डोमिसाइल है, मूल निवास है, उन्होंने अगर CTET क्लियर किया है और CTET में नंबर ज़्यादा हैं और वन टू फिफ्थ वाले इसमें नंबर कम है, तो उसको CTET ही लगाना है, वहाँ एस टेट नहीं लगाना है। क्योंकि हरियाणा का डोमिसाइल जिसके पास है one two fifth six to eight, अगर उसने CTET क्वालिफाई किया है तो वो CTET ही वहाँ वैलिड माना जाएगा, लेकिन बाहर के किसी कैंडिडेट का CTET वहाँ नहीं माना जाएगा, चाहे 135 ही नंबर डेढ़ सौ में क्यों ना हो, क्योंकि बाहर के कैंडिडेट को एस टेट ही प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्वालिफाई करना पड़ेगा। इसके साथ साथ बात करते हैं हम सेकंड लेवल की, जिसको हम कहते हैं टीजीटी। टीजीटी वाला जो प्यारे दोस्तों हमारा होता है, इसके अंदर आपने बीए किया हो, ये आपको ध्यान रखना है, पचास परसेंट अंकों के साथ बीए किया हो आपने, या बीएससी हो, या आपने बीकॉम किया हो, या इसमें से आपने बीटेक किया हो, यानी ग्रेजुएशन लेवल की कोई भी डिग्री आपने ली हो, चाहे यहाँ शास्त्री की डिग्री हो आपके पास, या कोई स्पेशल जो टीचर होते हैं लैंग्वेज की उसकी कोई डिग्री की, और साथ के साथ आपके पास होना चाहिए बीएड, और या बीएड अगर नहीं है तो आपके पास यहाँ पे बी एल एड जो होता है प्यारे दोस्तों, आपको ये ध्यान रखना है, बी एल एड वाले भी यहाँ पे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जो कि चार साल का होता है, ग्रेजुएशन के साथ में ये कोर्स होता है। इनमें से कोई एक हो, ओब्लिक का मतलब है इनमें से कोई एक हो, B Ed B L Ed में से कोई एक हो, तो यहाँ आप टीजीटी अर्थात सेकंड लेवल के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। आपको यहाँ पे भी वो चीज़ ध्यान रखनी है दोस्तों, अगर आप में से कोई कैंडिडेट, ये आपको ध्यान रखना है, एससी कैटेगरी का है या फिजिकल हैंडीकैप्ड कोई कैंडिडेट है, तो उसको केवल और केवल यहाँ पे आपको ध्यान रखना है सैंतालीस पॉइंट पाँच परसेंटेज अगर उसकी है तो वो फार्म अप्लाई कर सकता है, और बाकी सभी बच्चों के लिए यहाँ पे क्या होना चाहिए, पचास परसेंट होना चाहिए। अब बात करते हैं कि अगर पचास परसेंट सर हमारे नहीं है तो फिर आपने हायर एजुकेशन में पचास परसेंट लिया हो। अब मान के चलो किसी के बारहवीं में, डी एल एड में, बी टी सी में पचास परसेंट नहीं है और ग्रेजुएशन में पचास परसेंट है, उसने बी ए किया है या उसने बी एस सी किया है और उसमें पचास परसेंट आ गए, तो फिर यहाँ पैंतालीस भी है या पैंतालीस से कम भी है तो भी वैलिड माना जाएगा। ध्यान रखना, अगर आपकी जो नीचे की क्वालिफिकेशन है जो उन्होंने मांगी है उसमें पचास परसेंट नहीं है, लेकिन आपने एम ए कर लिया, एम एस सी कर लिया, आपने बी ए कर लिया, बी एस सी, उसमें पचास परसेंट आ गए, तो एन सी टी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद का ये गाइडलाइन है कि हायर एजुकेशन में अगर आपने फिफ्टी परसेंट लिए और लो एजुकेशन में फिफ्टी परसेंट नहीं है तो हायर वाला कंसिडर करके आपको प्यारे दोस्तों नौकरी दी जाएगी। तो यहाँ पे भी 50 परसेंट कंपलसरी नहीं है, बशर्ते आपने बी ए बी एस सी में 50 परसेंट किया हो। 45 परसेंट वाले भी यहाँ फार्म अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे यहाँ पे है, आपने मास्टर डिग्री ली है, एम ए किया है, आपने एम एस सी किया हुआ है, आपने एम कॉम किया है, आपने क्या किया है, एम कॉम किया है, और उसमें आपके 50 परसेंट है और ग्रेजुएशन में आपके 45 परसेंट है या बीएड में 45 परसेंट, तो कोई ज़रूरत ही नहीं है आपको यहाँ पे 50 परसेंट होने की। अगर हायर एजुकेशन में आपके 50 परसेंट आ गए तो ग्रेजुएशन में बीएड लेवल पे नहीं होंगे। मैं तो सारी चीज़ें पूरे प्यारे दोस्तों पक्के सबूतों के साथ बोल रहा हूँ, इसलिए अपने आप में 10 से 12 साल कंटिन्यू हो गए हैं टीचिंग के तमाम एग्जाम की तैयारी कराते हुए। रेवाड़ी, नारनौल, महेंद्रगढ़, सोनीपत और पानीपत में ऑफलाइन क्लासों में जितने भी हमारे टेट हुए हैं सभी में हमने पढ़ाया है। लेकिन जब से ऑनलाइन चीज़ें शुरू हो गई है तब से ऑफलाइन की चीज़ें थोड़ी सी धीमी हो गई, इसकी वजह से सारा फोकस फिलहाल ऑनलाइन में है। और ऑनलाइन में हम बैच लेके आएंगे, लेकिन रिकॉर्डिंग बैच लेके आएंगे, क्योंकि अगर हम LIVE बैच सारी क्लासें देने लगेंगे तो ढंग से SYLLABUS पूरा नहीं हो पाएगा। इसलिए जो पिछला हम बैच लेके आए थे स्टेट का, उसमें ही हम आपको रिकॉर्डिंग वीडियो देंगे, ठीक है, और वो भी कैरियरविल ऐप पर। तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर आप में से कोई बच्चा इंटरेस्टेड है तो वहाँ से आप एक रिकॉर्डिंग बैच ले सकते हैं। एक दिन में तीन तीन लेक्चर आप सुन सकते हैं। जो पुराना हमारा एच टेट वाला जो बैच था उसको आपको देंगे, वो भी कम से कम फीस के साथ। इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है दोस्तों कि यहाँ पर जब हम बात करते हैं, अ, क्वालिफिकेशन की लेवल थर्ड की, तो लेवल थर्ड है हमारा पीजीटी वाला। लेवल थर्ड क्या है हमारा? पीजीटी वाला है। इसके अंदर आपको पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए। आपने किसी भी एक सब्जेक्ट से एमए किया हो, आपने किसी भी एक सब्जेक्ट से एमएससी किया हो, आपने किसी भी एक सब्जेक्ट से प्यारे दोस्तों एमकॉम किया हो, या फिर आपने मास्टर की डिग्री कंप्यूटर साइंस में ली है, तो पीजीटी कंप्यूटर साइंस वाले भी यहाँ भर सकते हैं, लेकिन उनके लिए चाहिए पचपन परसेंट। तो आपने ये जो दो साल की डिग्री होती है, अगर इसमें पचास परसेंट आपके हैं तो आपको ये ध्यान रखना है, इसमें पचास परसेंट से नीचे केवल दो ही कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक कैंडिडेट तो प्यारे दोस्तों आपको ध्यान रखना है एससी जो कैंडिडेट हैं और दूसरे फिजिकल हैंड कैंडिडेट जो हैं वो प्यारे दोस्तों यहाँ पैंतालीस परसेंट में, अगर उनके पचास परसेंट नहीं हैं तो वो पैंतालीस परसेंट के साथ में यहाँ पे एक इसमें पाँच परसेंट की छूट लेके अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन तीसरी चीज़ जो यहाँ पे नोट करने लायक है वो है उन लोगों के लिए जिनको कंप्यूटर टीचर बनना है। तो आपको ध्यान रखना है, अगर आपको पीजीटी लेवल पर पीजीटी कंप्यूटर का आपको टीचर बनना है तो आपको चाहिए पचपन परसेंट। आपको कितने चाहिए? पचपन परसेंट आपके मास्टर डिग्री में होने चाहिए, तभी आप पीजीटी कंप्यूटर के लिए यहाँ पे अप्लाई करोगे। तो यहाँ जो एससी कैंडिडेट है, पीएच कैंडिडेट है, वो है पैंतालीस में, बाकी सब कैंडिडेट के पचास परसेंट होने चाहिए। लेकिन एक पोस्ट ऐसी है जो पीजीटी कंप्यूटर की है जिसमें चाहिए आपको पचपन परसेंट, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये क्या है पचपन। आपकी सारी बातें धीरे धीरे यहाँ सामने आ जाएगी, आपके कमेंट लूँगा उसके भी मैं जवाब दूंगा, क्योंकि जो भी आप मेरे से पूछ रहे हैं वही अगले पल आपके सामने चीज़ें आने वाली है।
बात करते हैं कि हमें कहाँ से पढ़ना चाहिए और क्या हमारा SYLLABUS है। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र है। इसके लिए प्यारे दोस्तों आपको ध्यान रखना है, फर्स्ट रैंक की आपको बुक लेनी है। किसकी बुक लेनी है? यहाँ बाल मनोविज्ञान के नाम से पुस्तक है, बाल मनोविज्ञान, राजस्थान का पब्लिकेशन है, फर्स्ट रैंक, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ठीक, फर्स्ट रैंक की आपको बुक लेनी है बाल मनोविज्ञान की। Hindi की जो बुक है आपको ये ध्यान रखना है, एक ई बुक है जो सिलेक्शन ये मंत्र के नाम से है, आपको ये ध्यान रखना है। एक ई बुक है, सारे के सारे Hindi के क्वेश्चंस इसी में से आएंगे, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। ये जो ई बुक है ये HINDI BY ARUN SIR, जिस पर ये क्लासें हो रही है, HINDI BY ARUN SIR, जो टेलीग्राम है हमारा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया गया है, वहाँ पे ये पूरी ई बुक दी गई है, जिसके अंदर 40 अलग अलग टॉपिक के टॉपिक वाइज क्वेश्चन दिए गए हैं, वो भी विद सॉल्यूशन। ये बुक फ्री में लोगे, ये बुक आपकी डेढ़ सौ रुपये की है, बाल मनोविज्ञान फर्स्ट रैंक पब्लिकेशन की है, बाईलैंग्वेज बुक है, इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश मीडियम में ले, Hindi मीडियम वाले Hindi मीडियम में ले। अगर आपको यहाँ हरियाणा के 30 क्वेश्चन चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागोजी के करने हैं तो इससे बेहतरीन कोई बुक आपकी फर्स्ट रैंक से बढ़िया कोई बुक नहीं है। इसके साथ साथ आपको ध्यान रखना है, अगर आप बुक से पढ़ना नहीं चाहते हैं Hindi के लिए, तो फिर आपको HINDI BY ARUN SIR जो यूट्यूब चैनल है उस पर मैंने प्यारे दोस्तों आपको ध्यान रखना है, HINDI BY ARUN SIR जिस पर ये क्लासें हो रही है, तो वहाँ आपको ध्यान रखना है, मैंने टॉपिक वाइज Hindi को दो बार कराया है, तो आप मिक्स क्वेश्चंस की सीरीज अटेंड ना करें, टॉपिक वाइज Hindi को पहले कंप्लीट करें। तो टॉपिक वाइज जितने भी हमारे Hindi में टॉपिक हैं, जिसमें 15 क्वेश्चंस हमारे Hindi के पूछे जाते हैं, तो अगर आप वे सारी की सारी वीडियो स्पीडोमीटर लगा के सुन लोगे तो उससे बाहर पहले भी कुछ नहीं आया, पेपर तो पहले भी हुए हैं और वे क्लासें ऑलरेडी मैं पहले भी बना चुका हूँ। आप उनको अगर कंप्लीट कर लेते हो अलग से किसी किताब से और कहीं से आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इंग्लिश के लिए आपको लेना है लूसेंट। इंग्लिश के लिए क्या लेना है आपको, जर्नल इंग्लिश की बुक आती है, जर्नल इंग्लिश की बुक आती है, आपको ये ध्यान रखना है, और वो है लूसेंट पब्लिकेशन की। और वो बड़ी बुक नहीं लेनी है, ऑब्जेक्टिव टाइप नहीं लेनी है, थ्योरी प्लस प्रैक्टिस दोनों वाली बुक लेनी है, उससे आपके इंग्लिश के क्वेश्चन होंगे। बात करते हैं सामान्य अध्ययन, मात्रात्मक योग्यता और मैथ, ये आपको बुक से नहीं पढ़ना है, ये केवल और केवल जो एन सी ई आर टी के प्यारे दोस्तों जो शॉर्ट्स नोट्स हैं, जो मटेरियल बच्चों को मिलता है, वहाँ से ये सारे के सारे क्वेश्चंस आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। मैथ के लिए आपको करना है एन सी ई आर टी के नोट्स, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो एन सी ई आर टी के आप नोट्स पढ़ेंगे तो जो बच्चों को खासकर जो वो हमारा बच्चा नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ का है, तो उसमें से ही ये सारी की सारी चीज़ें आपकी पूछी जाएगी, आपको उसी से डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं, सेम डिजिट होती है, सेम लैंग्वेज होती है, तो वहाँ से एन सी ई आर टी की बुक से भी आपको पूरी हेल्प मिलेगी। अलग से आपको किसी भी किताब को लेके नहीं पढ़ना, जो भी आएगा सारा उसी में से आएगा।
दूसरा, पर्यावरण अध्ययन के लिए भी आपको एनसीईआरटी की बुक को फॉलो करना है। अगर आप वन टू फिफ्थ का दे रहे हैं तो वन टू फिफ्थ और सिक्स टू एट का दे रहे हैं तो सिक्स टू एट, तो एनसीईआरटी की बुक्स हैं आपकी पर्यावरण अध्ययन की। तो जो भी आप पूछा जाएगा सारा का सारा उसी में से आएगा। CTET के मैटर से आपको ये चीज़ें तैयार नहीं करनी है, CTET के मैटर से आपको ये चीज़ें तैयार नहीं करनी है। हरियाणा जीके के लिए आपको ये ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, लक्ष्य पब्लिकेशन और यूथ कंपटीशन दोनों ने ज़बरदस्त हरियाणा जीके को मैप के माध्यम से समझाया है। तो सबसे पहले आपको हरियाणा जीके को कंप्लीट करने के लिए मैप की नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। आपको मानचित्र वाली लेनी है, अलग से मानचित्र लेना है हरियाणा का और उस पर फोकस करके चीज़ों को देखना है, वहाँ से आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे। तो इन चीज़ों के लिए आपको क्या पढ़ना है ये बताया गया है, ये भी यहाँ पे यही है। सब्जेक्ट के लिए अगर आपके पास Hindi है, पंजाबी है, तो इसके लिए मैं बाद की वीडियो में चर्चा करूँगा सब्जेक्ट वाइज। तो आपको ये ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आपकी सारी चीज़ें कॉमन हैं इसके अंदर, किसके, टीजीटी की। इनमें से आपको प्यारे दोस्तों ये ध्यान रखना है, कोई एक सब्जेक्ट लेना है जिससे आप वहाँ पे टीचर बनना चाहते हो। तो यहाँ अगर आप एसएसटी के थ्रू करोगे तो एसएसटी के टीचर आप तभी बनोगे जब आपके पास कॉम्बिनेशन होगा। ऐसे ही पीजीटी के अंदर है, यहाँ तक जो चीज़ें हैं आपको ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, वो सारी की सारी कॉमन है। फिर इसमें से आपको क्या करना है, एक सब्जेक्ट लेना है। इस जिसके भी आप पीजीटी मान के चलो आप कंप्यूटर साइंस के टीचर बनना चाह रहे हो या आप फिजिकल एजुकेशन के बनना चाहते हो, तो आपके 60 क्वेश्चन फिजिकल एजुकेशन के होंगे और इसके लिए पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल की ही सारी चीज़ें होती हैं, ये आपको ध्यान है। लेकिन हरियाणा के अंदर इलेवन ट्वेल्थ की, खासकर इलेवन ट्वेल्थ की एनसीईआरटी की जो बुक है, जिस सब्जेक्ट के आप टीचर हो उनको कवर करके जाना है, क्योंकि फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन, तीस क्वेश्चन इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी की बुक से होंगे। अगर आप फिजिकल एजुकेशन के बनते हो तो इलेवन ट्वेल्थ में जो फिजिकल की एनसीईआरटी की बुक पढ़ाई जाती है उसको कंप्लीट करो। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि साठ में से तीस क्वेश्चन इलेवन टेंथ में है और बाकी सारे question graduation post graduation level के होते हैं। ऐसे ही जिसको होम साइंस करना है वो ध्यान रखे होम साइंस के लिए बीएससी होम साइंस होना चाहिए। बीए होम साइंस वाले आप टेट तो कर लोगे, पेपर भी दिया होगे, पात्रता परीक्षा भी ले लोगे, लेकिन फाइनली टीचर नहीं बनोगे, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में बाहर हो जाओगे। तो बीए होम साइंस वाले होम साइंस के लिए ना भरे, ठीक है, केवल बीएससी होम साइंस वाले ही भरे। पीजीटी कंप्यूटर वाले केवल वो भरे जिसके पचपन परसेंट प्यारे दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री में है। अगर पचपन परसेंट से कम है, टेट आपका नहीं होने के बावजूद भी फाइनल सिलेक्शन आप नहीं ले पाओगे। इसके साथ यहाँ आपको ध्यान रखना है कि विषय विषय में दो ही चीज़ें आपको करनी है। बीए बी कॉम वाले अपने आप में एसएसटी का वहाँ पे चयन करेंगे और जो मैथ और साइंस वाले हैं वो सारे के सारे बच्चे वहाँ प्यारे दोस्तों नेचुरल साइंस की जो पोस्ट को पे अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ साइंस और मैथ के क्वेश्चनों को अप्लाई करेंगे, जो कि साठ क्वेश्चन होंगे। उसमें यहाँ सब्जेक्ट आपका नहीं पूछा जाएगा, इस बात को ध्यान रखना है। लेकिन आपका कॉम्बिनेशन यहाँ तभी बनेगा, ठीक है, एसएसटी का कॉम्बिनेशन मान के आपको पहले मैं उस पर चर्चा कर लेता हूँ, फिर क्वालिफाई मार्क की मैं बात कर लूँगा। यहाँ पे अगर आपको बनना है एसएसटी सोशल साइंस जिसको हम कहते हैं, ठीक है, तो सामाजिक विज्ञान भी इसको बोला जाता है, सामाजिक विज्ञान, या आपको ये ध्यान रखना है सोशल साइंस या सामाजिक अध्ययन। तो अलग-अलग बोर्ड के द्वारा ये आपको ध्यान रखना है सामाजिक अध्ययन, सोशल स्टडीज का मतलब हो गया हमारा सामाजिक अध्ययन। ये जो पोस्ट है इसके लिए आप तभी अप्लाई करोगे जब आपके पास ग्रेजुएशन में इन छः सब्जेक्ट में से प्यारे दोस्तों कोई दो सब्जेक्ट आपके पास तीनों साल होने चाहिए। और वे कौन से छः सब्जेक्ट है उस पर थोड़ा गौर कीजिए। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, एक तो आपके पास ये तो इतिहास हो, ठीक है, इसके साथ आपके पास भूगोल हो, इसके साथ साथ में अर्थशास्त्र हो, ठीक है, इनमें से कोई दो, या फिर राजनीति शास्त्र हो, राजनीति शास्त्र यानी कि पॉलिटिकल साइंस, और इसके बाद आपके पास यहाँ मनोविज्ञान अर्थात साइकोलॉजी हो, मनोविज्ञान, या फिर प्यारे दोस्तों समाज शास्त्र हो। तो इन छह सब्जेक्ट में से अगर आपके पास कोई दो सब्जेक्ट, इन छह सब्जेक्ट में से कोई दो सब्जेक्ट आपके पास तीनों साल रहे हैं, दो विषय आपको ध्यान रखना है, कोई दो विषय, और ये गलती आप करते हो गाइडेंस के अभाव में, कोई, कोई दो विषय आपके पास क्या होने चाहिए, कोई दो विषय होने चाहिए और तीनों वर्ष होने चाहिए, कोई दो विषय तीनों वर्ष, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, कोई दो विषय तीनों वर्ष। लेकिन अगर आपने ऑनर्स किया है, ठीक है, आपने किसी एक सब्जेक्ट से ऑनर्स किया, हिस्ट्री ऑनर्स किया है, पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स, आपने इकोनॉमिक्स ऑनर्स किया है, तो फिर आपके पास दो सब्जेक्ट केवल दो ही साल होने चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपके पास बीए में इंग्लिश थी और उसके बाद दो साल इनमें से कोई भी सब्जेक्ट आपने पढ़े हैं तो भी आप फाइनली टीचर एसएसटी के बन सकते हो। ध्यान से सुनो, जिसने ऑनर्स की है, जिसने बीए में इंग्लिश को एक मेन सब्जेक्ट के रूप में लिया है, उनके लिए छूट है केवल वही कैंडिडेट अगर आपके पास तीनों साल में ग्रेजुएशन में जो तीनों साल की डिग्री होती है उसमें दो साल भी अगर इन छः में से कोई दो सब्जेक्ट है तो आप एसएसटी के टीचर बन सकते हो। ऐसे ही होता है प्यारे दोस्तों नेचुरल साइंस वालों के लिए। ऐसे ही किसके लिए होता है, नेचुरल साइंस, यहाँ भी कॉम्बिनेशन मांगा जाता है। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है, प्राकृतिक विज्ञान बोलते हैं कहीं पर इस पोस्ट को, नेचुरल साइंस प्राकृतिक विज्ञान, कहीं पर प्यारे दोस्तों केवल साइंस बोलते हैं, कहीं पर क्या बोलेंगे, साइंस बोलेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसके लिए आपके पास चार सब्जेक्ट में से, चार सब्जेक्ट में से तीनों साल कोई दो सब्जेक्ट हो, भौतिक विज्ञान यानी कि फिजिक्स है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद रसायन विज्ञान केमिस्ट्री, इसके साथ आपको ध्यान रखना है जीव विज्ञान, जीव विज्ञान, ठीक है, और इसके साथ आपका गणित। अगर यहाँ इन चार में से, ये आपको ध्यान रखना है, कुछ बच्चे सोचेंगे यहाँ वनस्पति विज्ञान होना चाहिए, ऐसा नहीं है। अगर आपको बनना है प्यारे दोस्तों प्राकृतिक विज्ञान, नेचुरल साइंस, मैं एच टेट के पर्पज से कह रहा हूँ, कोई दो सब्जेक्ट, कोई दो विषय तीनों वर्ष तीनों साल आपके पास ग्रेजुएशन में होने चाहिए, तभी आप साइंस के टीचर यहाँ पे बन सकते हो और ये पात्रता परीक्षा पास करके। दूसरा आपको ध्यान रखना है, मान के चलो किसी ने फिजिक्स ऑनर्स किया है, एक ही सब्जेक्ट तीनों साल, जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी में होता है, जी में, सेंट्रल यूनिवर्सिटी में ज़्यादातर ऑनर्स के कोर्स होते हैं। अगर आपने ऑनर्स लिया है तो तीनों साल की कंडीशन आपके साथ नहीं, फिर दो साल होना चाहिए। अगर आपके पास इंग्लिश रहा है एक मेन सब्जेक्ट के रूप में, आपने बीएससी लिया और किसी यूनिवर्सिटी से आपने किया और वहाँ English compulsory subject main subject के रूप में था, तो भी आपके पास दो साल, इनमें से प्यारे दोस्तों कोई दो सब्जेक्ट होने चाहिए। तो ये आपको ध्यान रखना। अगर तीनों साल नहीं है, बहुत सारे हैं, रोहतक यूनिवर्सिटी है, रणबीर सिंह हुड्डा यूनिवर्सिटी है, कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी है, सबका अपना अपना हरियाणा के अंदर भी हरियाणा से बाहर भी आपको ध्यान रखना है, सिस्टम अलग अलग है। तो यहाँ जो एनसीटी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने जो रूल रेगुलेशन तय किए हैं एक सरकारी टीचर बनने के, तो उसमें दो में कॉम्बिनेशन मांगा जाता है। एक होता है आपका नेचुरल साइंस अर्थात साइंस, और एक होता है आपका सामाजिक विज्ञान या सामाजिक अध्ययन, जिसको हम शॉर्ट में एसएसटी भी कहते हैं। तो ये चीज़ें अगर आपको समझ में आ गई है तो प्यारे दोस्तों आप आगे की अपनी अच्छी तैयारी कर सकते हो। बात करते हैं क्वालिफाइंग मार्क्स की, ये तो क्लियर हो गया आपका, ठीक है। तो क्वालिफाइंग मार्क्स की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर चलो जी, बुक के बारे में चर्चा बाद में करेंगे, पहले इसी पे चर्चा कर लेते हैं। ये तो आपने अच्छी तरीके से समझ ही लिया है। इसके साथ साथ यहाँ पर प्यारे दोस्तों जो क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, जर्नल जो कैंडिडेट हैं, जर्नल कैंडिडेट आपको ध्यान रखना है, OBC candidate, general candidate, OBC candidate जो होते हैं, बीसी कैंडिडेट, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में ये जो कैंडिडेट हैं सारे, इनको चाहिए डेढ़ सौ में से नब्बे मार्क्स। कितने चाहिए? डेढ़ सौ में से नब्बे मार्क्स। और ये होते हैं हमारे पचपन परसेंट। कितने होते हैं? पचपन परसेंट। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखना है, अगर आप एससी कैंडिडेट हो या फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हो आप, ठीक है, तो उन सबको चाहिए यहाँ पे प्यारे दोस्तों 82 मार्क्स डेढ़ सौ में से, और ये बैठते हैं आपके पचास परसेंट। ये कितने बैठते हैं? पचास परसेंट। तभी आप क्वालिफाई होंगे और सात साल के लिए आप फ्री हो जाओगे हरियाणा की तमाम उन भर्तियों में फार्म भरने के लिए जो बार बार प्यारे दोस्तों आपके आगे आएगी। इसके बाद अदर स्टेट का कोई भी है, अन्य राज्य का, अन्य राज्य का कोई भी कोई भी, आपको ध्यान रखना है, कोई भी विद्यार्थी हो, कोई भी छात्र, आपको ये ध्यान रखना, कोई कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी का हो, उसको चाहिएंगे यहाँ पे नब्बे नंबर, चाहे वो प्यारे दोस्तों ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर एसटी जो कैंडिडेट है उसकी भी जो है, हालांकि हरियाणा के अंदर एसटी ज़्यादा है नहीं, उसको भी यहाँ 82 ही चाहिए। अन्य राज्य का कोई भी छात्र अगर फार्म भरता है जिसके पास हरियाणा का डोमिसाइल नहीं है, वो दूसरे स्टेट में सेंट्रल गवर्नमेंट में किसी भी कैटेगरी में आता हो तो उसको यहाँ नब्बे मार्क्स ही पर ही क्वालिफाई करना है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। क्लियर? तो ये थी आपकी वे तमाम इन्फॉर्मेशन जो आपके लिए ज़रूरी है। आपको क्या पढ़ना है उसके लिए बता दिए। बुक्स के बारे में चर्चा कर चुके हैं। टेस्ट सीरीज सिलेक्शन दरबार एक प्यारे दोस्तों ऐप है, उस पर टेस्ट सीरीज आपकी ज्वाइन होगी। ठीक है, पहले पाँच टेस्ट आपको फ्री में दिए जाएंगे, उसके बाद में फिर आपको थोड़ी सी कुछ कॉस्ट पे करके आप कंटिन्यू वहाँ से अपने टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। और साथ के साथ में आपको जो मॉडल्स पेपर्स होते हैं, प्रीवियस पेपर्स हैं, वो HINDI BYARUNSIR जो हमारा टेलीग्राम है उस पर एकदम फ्री में आप सारे के सारे प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, वो भी विद सॉल्यूशन के साथ, आंसर की के साथ आप वहाँ से फ्री में ले सकते हो। बुक के बारे में मैं चर्चा कर ही चुका हूँ। साइकोलॉजी के लिए फर्स्ट रैंक की बुक है, एनसीईआरटी को ज़्यादा फॉलो करना है, खासकर मैथ के लिए, इन्वायरमेंट स्ट्रेटजी के लिए। सब्जेक्ट के लिए आपको ध्यान रखना है रोहतक यूनिवर्सिटी का जो syllabus है, ठीक है, खासकर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का, उसको आपको फॉलो करना है। इसके साथ साथ प्यारे दोस्तों बात करते हैं ओ एम आर शीट पे। ओ एम आर शीट आपको ब्लैक पेन यूज करना है, केवल काला पेन आप यूज करोगे। मैं भी इसको काले से लिख देता हूँ, अदरवाइज फिर वहाँ आप नीला पेन यूज करते हैं तो दिक्कत है। काला बाल पॉइंट पेन आपको यूज करना है, ठीक है, ये जेल पेन आपको यूज नहीं करना है। पांच एंट्री आप इस पे भरोगे। एक तो आपको अपना नाम भरना है, दूसरा आपको ध्यान रखना है पिता का नाम भरना है, इसके बाद माता का नाम है, इसके बाद में आपको अपना रोल नंबर भरना है, रोल नंबर, और इसके बाद आपको सिग्नेचर करने हैं, हस्ताक्षर करने हैं। इसके अलावा ओ एम आर पे कोई भी एंट्री आपकी नहीं है, ये आपको ध्यान रखना। डेढ़ सौ क्वेश्चन है, डेढ़ सौ मिनट है, और इसके अंदर गोले ज़्यादा हैं, आपको ध्यान रखना, लेकिन आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन की जो ओ एम आर सीट होगी उसी में डेढ़ सौ ही भरना है, अगर डेढ़ सौ से ज़्यादा है वो आपको नहीं भरना है। तो ब्लैक पेन का केवल आप ही यूज करोगे। दूसरी चीज़, अगर आपको Hindi की करनी है प्रैक्टिस, तो मैं रोज़ रात को नौ बजे टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करा रहा हूँ। मैंने कल जो टॉपिक कराया वो क्रिया का कराया था, आप एक बार खुद एक क्लास अटेंड करके जरूर देख सकते हो। उससे बाहर क्रिया का कोई क्वेश्चन किसी एग्जाम में नहीं आएगा। आज मैं जो टॉपिक करा रहा हूँ वो अविकारी शब्द, अव्यय और निपात का कराऊंगा, जिसके सौ क्वेश्चन कराऊंगा। उससे सौ क्वेश्चन के अलावा भी किसी भी एग्जाम में अव्यय, निपात या अविकारी का क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। तो अभी चल रही है सुपर सिक्सटी सीरीज, जिसमें हम साठ बेहतरीन क्वेश्चन लेके आते हैं टॉपिक वाइज, प्यारे दोस्तों अलग अलग टॉपिक हो गए, तो वो यहाँ पे अपने आप में एच टेट के लिए बहुत ही बेहतरीन है। साथ के साथ हमने टॉपिक वाइज ऑलरेडी अपना कंप्लीट कर लिया है, कुछ टॉपिक हमारे बचे हुए हैं। तो आपको मैं सलाह ये दूंगा कि जब आपकी तैयारी Hindi की पहले से अगर अच्छी है तो आप ये ज्वाइन कर सकते हो जो रात को नौ बजे क्लास होती है। लेकिन अगर आप Hindi को स्टार्ट ही कर रहे हो, अभी तैयारी आपको करनी है, तो आपको केवल और केवल ये वाले जो टॉपिक वाइज हमने सिलेक्शन गुरु सीरीज के नाम से अपना कंप्लीट कराया है, उसको आपको ज्वाइन करना है। और मैं गारंटी के साथ कहता हूँ पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन इन वीडियो से आपको डायरेक्ट मिलेंगे, क्योंकि अच्छे लेवल की Hindi, अच्छे लेवल की इंग्लिश यहाँ पे स्टेट में पूछी जाती है। बात करते हैं टेलीग्राम लिंक की और यूट्यूब के। HINDI BY ARUN SIR, ये मेरा यूट्यूब चैनल है। तो तमाम टीचिंग के एग्जामों की तैयारी मैं पिछले दस से बारह साल से करा रहा हूँ और इसके साथ ये टेलीग्राम है जिस पर आपको फ्री में प्रीवियस क्वेश्चन पेपर मिलते हैं, वो विविध सोल्यूशन आंसर की के साथ फ्री में आपको ई बुक दी जाती है पूरी की पूरी Hindi की चालीस टॉपिक के क्वेश्चंस उसके अंदर हैं। इसके साथ आपको टेस्ट सीरीज यहाँ पे दी जाती है ताकि आप मॉक टेस्ट देख लो, डेढ़ सौ क्वेश्चन किस तरह के, उसका लेवल क्या होता है P R T, T G T, P G T का। तो आप इस टेलीग्राम पर जाइए, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम पे पहुंचिए और वहाँ से आप अपने सैंपल पेपर और प्रीवियस पेपर को देख के पूरी तैयारी के साथ, पूरी सिद्धो बहुत मेहनत के साथ, लगन के साथ अपनी तैयारी कीजिए। डेढ़ से दो महीना जो आपको मिला है उसमें आपकी बेहतरीन तैयारी हो जाएगी। और आपको ध्यान रखना है, एच टेट आपको मौका पहले देगा प्यारे दोस्तों के वी एस, एन वी एस और DSSSB से। तो इसीलिए एच टेट को आप थोड़ा सा सीरियस लेके कंप्लीट करें और जो भी भर्ती आएगी उसमें फाइनली अपना सिलेक्शन लेके फिर बाद में मिलेंगे, उसका इंटरव्यू लेंगे, जिसका भी सिलेक्शन हो जाएगा। दोबारा से फिर आऊँगा मैं एच टेट की एक और रणनीति के साथ। तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्कार।